प्यारे भाई बहनों, गुरु गुरु सर्वज्ञ होता है। सर्वज्ञ मतलब सब कुछ जानने वाला। जो शिष्य अपने गुरु के चरणों में पूरी तरह से समर्पित हो जाता है, यानी अपना तन मन धन सब कुछ इनके चरणों में समर्पित कर देता है, ये उसकी आवश्यकता का पूरा ध्यान रखते हैं। ये उसे भूखा नहीं सोने देते, ये उसकी हर आवश्यकता को समय-समय पर पूरा करते रहते हैं और उस शिष्य का भी अपने गुरु से विश्वास कभी डोलता नहीं है। गुरु सर्वज्ञ होता है। ये बात दूसरी बार दास आपके चरणों में रख रहा है, क्योंकि पूर्ण सतगुरु अपने शिष्य को कभी भी दुखी नहीं देखते हैं और वो उसके मन की बात जान लेते हैं। ठीक इसी तरह से जैसे विवेकानंद जी के दुख को देखकर उनके गुरु रामकृष्ण परमहंस जी ने उनसे पूछा, बेटा तुम दुखी क्यों हो रहे हो? दरअसल रामकृष्ण परमहंस जी अपने बुढ़ापे में कर्क रोग से बुरी तरह से प्रभावित थे। उन्हें बहुत अधिक खांसी आ रही थी, गले से उनके कुछ निगला नहीं जा रहा था, कई कई दिन उन्हें भूखे बीत रहे थे और स्वामी विवेकानंद जी बहुत अधिक परेशान हो जाते थे उनकी हालत को देखकर। एक दिन जब स्वामी विवेकानंद जी अपने गुरु के पास पहुंचे तो उनके चेहरे पर मायूसी छाई हुई थी, उदासी छाई हुई थी, वो बहुत परेशान, बहुत दुखी देख रहे थे। तो स्वामी जी ने उनसे कहा, बेटा तुझे वो दिन याद है जब तू अपने घर से यहाँ मेरे पास मंदिर में आता था तो दो-दो दिन से भूखा होता था, और जब यहाँ से अपने घर जाता था तो अपनी माँ से कह देता था कि तू अपने मित्र के घर खाना खा करके आया है, और तू ऐसा इसलिए अपनी माँ से कहता था ताकि तेरी गरीब माँ तेरे खाने में से कुछ निकाल कर तेरे छोटे भाई को दे दे और वो खा ले, उसका पेट भर जाए। तू ऐसा करता था ना? इस पर नरेंद्र जी ने कहा, हाँ स्वामी जी, हाँ गुरु जी, मैंने ऐसा कई बार किया था। स्वामी जी बोले, फिर तू मेरे पास मंदिर में आता था तो तेरे चेहरे को देखकर ऐसा लगता था जैसे तू बिल्कुल भी भूखा नहीं है, भरपेट खा करके आया है, परंतु मैं जानता था, मैं जान जाता था कि तू भूखा है, ऐसा सच है ना? इस पर नरेंद्र ने सुबकते हुए कहा, हाँ गुरुदेव, बिल्कुल सच कह रहे हैं आप। अब स्वामी जी फिर कहने लगे, अब तू बता, मुझे इस बात का पता कैसे चल जाता था कि तू भूखा है? इस पर नरेंद्र ने फिर से रोते हुए कहा, स्वामी जी, गुरु जी, आप तो antaryami हैं ना? स्वामी जी ने पूछा, antaryami किसे कहते हैं? इस पर नरेंद्र ने कहा, स्वामी जी, antaryami उसे कहते हैं जो अंदर की जानता है। इस पर स्वामी जी फिर कहने लगे, अंदर की कौन जानता है? तो नरेंद्र ने कहा, अंदर की वह जानता है स्वामी जी जो अंदर बैठा हो। स्वामी जी ने कहा, इसका मतलब यह हुआ कि जब मैं तेरे अंदर की जान लेता हूं तो मैं, मैं तेरे अंदर बैठा हूं ना। इस पर नरेंद्र ने कहा, हाँ स्वामी जी, आप तो मेरे अंदर हैं, मेरे हृदय में बैठे हैं। स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी ने विवेकानंद जी से कहा, ठीक कहता है तू, मैं तेरे अंदर भी मौजूद हूं, तेरे हृदय में मौजूद हूं, और जब मैं तेरे अंदर मौजूद हूं तो तू समझ ले, मैं जानता हूं कि तुझे भूख लगी है या प्यास लगी है, तू तृप्त है या अतृप्त है, तू सुखी है या दुखी है, तेरी एक एक बात का मुझे एहसास है, मुझे पता है। तो तू बता, तेरी तृप्ति क्या मुझे प्राप्त नहीं होती होगी? तृप्ति? स्वामी विवेकानंद जी ने अपने गुरु की तरफ सवालिया नजरों से देखा। परमहंस ने कहा, हाँ तृप्ति, अरे बेटा जो तू खाता है उससे जो तृप्ति तुझे प्राप्त होती है और मैं तेरे अंदर बैठा हूं तो क्या वो तृप्ति मुझे प्राप्त नहीं होती होगी? अरे पगले, Guru antaryami होता है, गुरु अंतर स्वामी होता है, वो एक नहीं हजारों शिष्यों के मुख से खाता है। शिष्य जो भी भोगते हैं वो सब कुछ गुरु ही तो भोगता है। याद रखना, गुरु कोई बाहर स्थित देह मात्र नहीं है, गुरु तो अपने शिष्य के रोम रोम में बसता है, गुरु तो अपने शिष्य के मन में बसता है। गुरु बाहर स्थित नहीं है, गुरु तो अंदर मौजूद है, शिष्य के अंदर मौजूद है। वो शिष्य के अंदर मौजूद रहकर एक एक भेद को जानता है। स्वामी जी ने कहा, कल को अगर मैं मर भी जाऊं ना तो मरूंगा नहीं, मैं अपने सारे शिष्यों के, मैं तेरे शरीर में मौजूद रहूंगा। प्यारे भाइयों बहनों, अपने गुरुदेव की बात सुनकर नरेंद्र के चेहरे पर एक अजीब सा सुकून आ गया। उनकी आंखों में भरे हुए आंसू सूख गए, शांत होता चला गया उनका सारा वजूद। और बिल्कुल गुरु कितने दयावान होते हैं, कितने शांत होते हैं, शिष्य का कितना भला चाहने वाले होते हैं। वो अपने शिष्य की हर आवश्यकता को पूर्ण करने की सामर्थ्य रखते हैं और उसे पूर्ण करते भी हैं, बशर्ते शिष्य विवेकानंद जी जैसा हो, वो अपने गुरु के चरणों में पूरी तरह से समर्पित हो। गुरु की दया, गुरु की महानता का, गुरु के ऊंचेपन का वर्णन करते हुए संत कबीर साहब कहते हैं, कबीरा हरि के रूठते गुरु के शरणे जाए, कहे कबीर गुरु रूठते हरि नहीं होत सहाय। यदि गुरु रूठ जाए तो परमात्मा भी सहायता नहीं करते, और यदि परमात्मा रूठ जाते हैं तो गुरु के चरण तो हैं ही, इनके चरणों में चले जाइए। तो कृपा करो, बख्शिश करो, हम सभी को सदा ऐसे कर्म करने चाहिए कि हमारे गुरु हमसे खुश हों, क्योंकि ये यदि खुश होंगे तो फिर किसी बात की चिंता नहीं है, किसी बात की फिक्र नहीं है। बस केवल और केवल एक काम करते चले जाएं, इनके सामने अपने आप को नतमस्तक करते चले जाएं, बस जीवन शांति से कटता चला जाएगा, सुकून से कटता चला जाएगा। तो बख्शिश करो, कृपा करो। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन्यवाद।